जय हिंद दोस्तों, ARMY AGNIVEER GD और टेनमैन वाले बच्चों का एग्ज़ाम 22 अप्रैल से चालू होने जा रहा है, जिसमें कि 15 क्वेश्चन मैथ के आते हैं। जिस और बहुत सारे बंदों का मैथ जो है कमज़ोर होता है, क्योंकि जीडी और टेनमैन में ज़्यादा आर्ट साइंस से जो बच्चे पढ़े रहते हैं वही इसमें फॉर्म डालते हैं, जिनका मैथ बहुत कमज़ोर रहता है। तो उनके लिए हम पंद्रह क्वेश्चन डेली लेके मैथ का आएँगे। यदि आप यहाँ से पूरा क्वेश्चन कर ले जाएँगे तो आप पेपर में लगभग इसी टाइप का क्वेश्चन सारा आएगा, सिर्फ आपको अंक जो है बदले रहेंगे, बाकी सब इसी पैटर्न पर रहेगा। तो चलते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या है? तीन माइनस एक प्लस दो गुणे छः भागे तीन माइनस एक। तो इसमें सबसे पहले हम क्या हल करेंगे? भाग को। क्या? भाग को, ठीक। तो क्या लिखेंगे? तीन माइनस एक प्लस तीन गुणे छः। जो ये भाग आपको दिख रहा है छः भागे तीन, भाग को हम क्या लिख सकते हैं? बटे में तीन और माइनस एक। तो तीन से तीन क्या हो गया? कैंसिल, ठीक। अब तीन में से एक गया, क्या आ जाएगा? दो, ठीक, प्लस क्या आ जाएगा? छः के छः और यहाँ माइनस एक। तो छः दो क्या हो गया? आठ और माइनस क्या हो गया? एक। आठ में से एक गए, क्या आ गया? सात। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक दोस्तों। अब चलते हैं हम अपने अगले नंबर कि एक बटे तीन भाग का मान पाँच है, तो यहाँ तब लिखो, गलती से लिख होता है, यहाँ क्या रहना चाहिए? तो वह संख्या कितनी है? तो हमको संख्या नहीं पता, संख्या हम क्या मान लेंगे? यस, संख्या यक्स। यक्स के एक बटा तीन भाग का मान कितना है? पाँच। यही बराबर क्या लिखेंगे? पाँच। तो हमको क्या चाहिए? यक्स का मान। तो यक्स बराबर, यक्स बराबर पाँच। देखो दोस्तों यहाँ तीन कहाँ है? नीचे है, बराबर के उधर लेके जाएंगे कहाँ चला जाएगा? ऊपर गुणे में। तो क्या आ गया? पाँच तिहाई पंद्रह। क्या आ गया? पंद्रह। संख्या हमारा कौन सा है? ए, ऑप्शन नंबर ए। अब चलते हैं अपने अगले नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन पे। क्वेश्चन नंबर तीन हमारा क्या कह रहा है? निम्न भिन्न में से कौन पचहत्तर प्रतिशत के समान है? मतलब आपको बताना है पच-, पचहत्तर प्रतिशत के समान इसमें से कौन सी संख्या है। तो हम क्या लिखेंगे? पचहत्तर। और दोस्तों यहाँ परिसर लिखा है, परिसर हटाने के लिए बटे में क्या लिखते हैं? सौ। परिसर खत्म, खत्म करने के लिए बटे में क्या लिखते हैं? सौ। तो इसको काट दो, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौका सौ। तो क्या आ गया? तीन बटे में चार। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही है? तीन बटे में चार, ऑप्शन नंबर डी। अब चलते हैं हम अपने अगले नंबर क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर चार पे।
क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है? एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी भुजा कै सेंटीमीटर है? नब्बे सेंटीमीटर है। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है रूट थ्री बटे फोर गुणे भुजा स्क्वायर। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? रूट थ्री बटे फोर गुणे भुजा स्क्वायर। तो क्या हो जाएगा? रूट थ्री बटे फोर गुणे भुजा कितना दिया है? नब्बे सेंटीमीटर। तो नब्बे कितनी बार गुणा? दो बार, नब्बे गुणे नब्बे, ठीक। तो क्या हो जाएगा? दो दूनी चार, पैंतालीस दूना नब्बे, फिर दो एक के दो, इसको काटने में कितना आ जाएगा? पैंतालीस। तो पैंतालीस गुणे पैंतालीस कितना हो जाएगा? पैंतालीस का वर्ग कितना हो जाता है? दो हज़ार पच्चीस, दो हज़ार पच्चीस रूट तीन आ जाएगा, ठीक। यहाँ देखो पैंतालीस गुणे पैंतालीस, दो हज़ार पच्चीस रूट तीन। अब चलते हैं आप अगले नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच पे। दोस्तों वीडियो को अंत तक देखें, आपको पेपर में ऐसा ही क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक दोस्तों। यदि आप पूरा पैटर्न समझ जाएंगे तो आपको वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होगा। देखिए क्या दिया है, दस प्रतिशत की वार्षिक दर से दो वर्ष के लिए पंद्रह हज़ार छः सौ रुपये की राशि पर चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना है? चक्रवृद्धि ब्याज पूछ रहा है, ठीक है। तो कितना दिया है चक्रवृद्धि ब्याज? तो हम पहले क्या निकालेंगे? चक्रवृद्धि मिश्रधन। क्या निकालेंगे? चक्रवृद्धि मिश्रधन। ए बराबर, ए बराबर क्या लिखेंगे? पंद्रह हज़ार छः सौ, ठीक। क्या वर्ष का? दो वर्ष का निकालना है, गुणे एक सौ दस बटे सौ गुणे एक सौ दस बटे सौ हो जाएगा, ठीक। देखो दो जीरो से ये दो जीरो खत्म, फिर एक जीरो से एक जीरो खत्म, फिर एक जीरो से एक जीरो खत्म, ठीक। अब क्या हो गया? ग्यारह गुणे छः, ग्यारह छक्का छाछठ के छः हासिल कितना होता है? छः, ग्यारह पच्चीस पचपन, पचपन छः इकसठ के एक हासिल छः, ग्यारह के ग्यारह, ग्यारह में छः जोड़ेंगे सत्रह, और कितना बचा? गुणे ग्यारह, गुणे ग्यारह कितना हो जाएगा? ग्यारह छक्का छाछठ के छः हासिल छः, ग्यारह के ग्यारह, ग्यारह छः सत्रह के सात हासिल एक, ग्यारह से सतहत्तर एक, अठहत्तर के आठ हासिल एक, ग्यारह से सतहत्तर एक, अठहत्तर के आठ हासिल सात, ग्यारह के ग्यारह, ग्यारह सात अट्ठारह, कितना हो गया? अट्ठारह हज़ार आठ सौ छिहत्तर। ये क्या आया? मिश्रधन। हमको क्या बताना है? चक्रवृद्धि ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज बराबर क्या होता है? मिश्रधन माइनस मूलधन। तो इसमें से मूलधन घटा देंगे कितना? पंद्रह हज़ार छः सौ। इसमें से पंद्रह हज़ार छः सौ क्या कर देंगे? माइनस। तो छः में से जीरो गए छः, सात में से जीरो गए सात, ठीक, यहाँ क्या है? आठ, आठ में से छः गए दो और यहाँ आठ में से पाँच गए तीन, तो हमारा आंसर कितना आ गया? एक में से एक गए जीरो, तो कितना आ गया? बत्तीस सौ छिहत्तर। कितना आ गया? बत्तीस सौ छिहत्तर। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। कौन सा? ऑप्शन नंबर ए। अब चलते हैं हम अपने अगले नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः पे। क्वेश्चन नंबर छः हमारा क्या कह रहा है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर छः कह रहा है जब एक वस्तु दो सौ इक्कीस रुपये में बेची जाती है तो पंद्रह प्रतिशत हानि प्राप्त होता है, तो वस्तु का क्रय मूल्य हमको क्या ज्ञात करना है? क्रय मूल्य। ठीक, क्रय मूल्य। देखो दोस्तों, क्रय मूल्य यदि डायरेक्ट आपको ज्ञात करना है, क्या दिया हो? वस्तु का विक्रय मूल्य दिया, विक्रय मूल्य कितना दिया? दो सौ इक्कीस, और यहाँ हानि प्रतिशत दिया पंद्रह, तो डायरेक्ट पहले क्या लिखेंगे? विक्रय मूल्य दो सौ इक्कीस, इसके बाद गुणे ऊपर क्या लगाएंगे? सौ, और बटे में यदि लाभ हो तो सौ में उतना जोड़ के नीचे लिख दें, और यदि हानि हो तो सौ में से उतना घटा के, तो क्या हो रहा है? हानि सौ में से पंद्रह घटाएंगे कितना हो जाएगा? पचासी बटे पचासी। ठीक, इसको पाँच से काट दें, पाँच दूनी दस, जीरो और पाँच एक के पाँच बचा कितना? तीन, पाँच सत्ते पैंतीस, सत्तर से इसको काट दें, सत्रह के सत्रह, सत्रह के सत्रह बचा कितना? पाँच, बाईस हो गया, इक्यावन सत्तर तिया इक्यावन, तेरह हो गया, तेरह दूनी तेरह गुणे क्या बचा? तेरह और गुणे क्या बचा? बीस, बराबर क्या हो गया? तेरह दूनी छब्बीस, दो सौ साठ, दो सौ साठ रुपया। कितना? दो सौ साठ रुपया। तो दो सौ साठ क्या सही है? ऑप्शन नंबर सी। अब चलते हैं अपने अगले नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात पे। तो दोस्तों आप सब वीडियो को अंत तक देखें और सवाल को पूरा नियम से लगाएं। यदि आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। तो हमारा सात नंबर सवाल क्या कह रहा है, देखिए क्या लिखा है, अंडर रूट सबके ऊपर लगा है, उसके बाद एक सौ तिरपन माइनस अंडर रूट नवासी माइनस अंडर रूट तिरपन प्लस अंडर रूट एक सौ इक्कीस। तो ऐसे सवाल हल करने के लिए हम यहाँ पीछे से हल करते हैं। ये इक्कीस किसका वर्ग है? ग्यारह का। किसका वर्ग है? ग्यारह का। अभी इसका काम खत्म हो गया। अब ग्यारह कितने में जुड़ेगा? तिरपन में। तिरपन में ग्यारह जोड़ेंगे क्या हो जाएगा? चौंसठ। क्या हो जाएगा? चौंसठ। तो अंडर रूट चौंसठ। चौंसठ कितने का वर्ग है? आठ का। कितने का? आठ का। तो यहाँ नवासी माइनस क्या हो जाएगा? आठ। नवासी में से आठ गए तो कितना बचेगा? नवासी में से आठ गए इक्यासी। इक्यासी कितने का वर्ग है? नौ का। तो एक सौ तिरपन हमारा यहाँ क्या बचा? एक सौ तिरपन माइनस नौ। एक सौ तिरपन माइनस नौ, एक सौ तिरपन में से नौ गए कितना हो जाएगा? एक सौ अंडर रूट एक सौ चौवालीस। अंडर रूट एक सौ चौवालीस किसका वर्ग है? एक सौ चौवालीस किसका वर्ग है? बारह का। तो अंडर एक सौ चौवालीस को यदि बाहर निकालेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा? बारह।
एक सौ चौवालीस बारह का वर्ग है, वर्ग से वर्गमूल खत्म तो क्या हो जाएगा? बारह। अब चलते हैं अपने अगले नंबर क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर आठ पे। क्वेश्चन नंबर आठ हमारा क्या कह रहा है? एक कार को तीन सौ दस रुपया में खरीद कर तीन सौ बहत्तर रुपया में बेचा जाता है तो कितने प्रतिशत का लाभ होता है? मतलब एक कार हम कितने में खरीदें? क्रय मूल्य तीन सौ दस रुपया दिया है और विक्रय मूल्य कितना दिया? तीन सौ बहत्तर रुपया। तीन सौ बहत्तर रुपया। तो हमको लाभ कितने रुपये का हो रहा है? तीन दो में से जीरो गए दो, सात में से एक गए छः, बासठ रुपये का लाभ हो रहा है। कितने रुपये से हो रहा है? तीन सौ दस। क्रय मूल्य नीचे और गुणे में पैसा बताना है, सौ प्रतिशत। क्या होता है? लाभ बटे क्रय मूल्य गुणे सौ। तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, इकतीस एक के इकतीस, इकतीस दूना बासठ, तो दो गुणे दस, दस दूना बीस प्रतिशत। कितने का लाभ हो रहा है? बीस प्रतिशत। मतलब ऑप्शन नंबर सी सही है। कौन सा? सी। अब चलते हैं अपने अगले नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ पे। क्वेश्चन नंबर नौ क्या कह रहा है? एक ट्रेन 25 मीटर प्रति सेकंड की गति से एक खंभे को 12 सेकंड में पार करती है। ट्रेन की लंबाई ज्ञात कीजिए। लंबाई मतलब वही होता है दोस्तों ट्रेन की दूरी, जिसे हम दूरी कहते हैं, ठीक। तो दूरी बराबर क्या होता है? ट्रेन की लंबाई मतलब ट्रेन की लंबाई मतलब दूरी, दूरी बराबर क्या होता है? चाल गुणे समय। क्या होता है? चाल गुणे समय, ठीक। तो चाल इसमें कितना दिया है? 25 मीटर प्रति सेकेंड, और समय कितना दिया है? 12 सेकेंड। कितना हो जाएगा? बारह पंचे साठ के शून्य हासिल छः, बारह दूनी चौबीस, चौबीस और छः तीस। तो ट्रेन की लंबाई कितना आ गई? तीन सौ मीटर। कितना? तीन सौ मीटर। दोस्तों ऐसा ही सवाल आपको वहाँ पेपर में देखने को मिलेगा। आप सवाल से ना डरें, क्योंकि सवाल बहुत ऐसे इजी आते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। सिर्फ आप अभी आपके पास दस से पंद्रह दिन जो बचा है इसमें जी जान लगा के मेहनत करिए, आपका पेपर क्लियर हो जाएगा, कोई नहीं रोक पाएगा। अब चलते हैं अपने अगले नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ पर। क्वेश्चन नंबर दस क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है तीन हज़ार आठ सौ पंद्रह को नौ से विभाजित करने पर शेषफल क्या प्राप्त होगा? ठीक दोस्तों, इसको लगाने के कई तरीके हैं। या तो आप डायरेक्ट तीन हज़ार आठ सौ पंद्रह में नौ से भाग दे दीजिए, जो शेष बचेगा वही हो जाएगा। नहीं नौ से कौन सी संख्या कटेगी? नौ से वह संख्या कटता है जिन संख्याओं का योग पूरा नौ से कट जाएगा। जैसे तीन है प्लस आठ है प्लस एक है प्लस पाँच है, ठीक। तो आठ एक नौ, तीन से पूरा नौ से पूरा कट जाएगा, तो काट दें, पाँच तीन आठ बच रहा है। क्या? आठ बच रहा है, तो हमारा शेष क्या आ जाएगा? आठ आ जाएगा। भी सही है। या तो आप तीन हज़ार आठ सौ पंद्रह में नौ से भाग दे दीजिए, नौ चौक छत्तीस आ जाएगा। कितना? छत्तीस। बचा कितना? दो। नौ दूनी अट्ठारह, कितना आ जाएगा? तीन, पैंतीस, नौ तिरिक सत्ताईस, सत्ताईस नौ तिरिक सत्ताईस, सत्ताईस आठ पैंतीस, तब भी आठ आएगा। आपको जैसी इच्छा हो वैसे आप लगा सकते हैं, ठीक। अब चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, अगले नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे। क्वेश्चन नंबर हमारा ग्यारह क्या दिया है, एक सौ तेईस प्लस बहत्तर माइनस छियानवे भागे बारह माइनस छोटा ब्रैकेट आठ माइनस चौंसठ भागे आठ। तो दोस्तों सबसे पहले इसमें हम क्या हल करते हैं, छोटा ब्रैकेट, इसके बाद मझला ब्रैकेट, इसके बाद बड़ा ब्रैकेट, इसके बाद का, इसके बाद भाग, इसके बाद गुणा, इसके बाद जोड़, इसके बाद घटाव। तो दोस्तों सबसे पहले हम क्या हल करेंगे, इस ब्रैकेट को क्या हल करेंगे, इस ब्रैकेट तो क्या लिखेंगे, एक सौ तेईस, एक सौ तेईस प्लस बड़ा ब्रैकेट बहत्तर माइनस कितना हो जाएगा। अब देखो दोस्तों यहाँ माइनस का चिन्ह लगा है, यहाँ भाग है, तो इन दोनों में पहले क्या हल करेंगे, भाग। तो क्या हो जाएगा, बारह के बारह, बारह अट्ठे छियानवे, बारह अट्ठे छियानवे, तो यहाँ से हमको क्या मिल जाएगा, आठ, बारह अट्ठे छियानवे, आठ मिल जाएगा, बारह अट्ठे छियानवे माइनस छोटा ब्रैकेट, ठीक, छोटा ब्रैकेट यहाँ आठ है माइनस चौंसठ है भागे आठ है, तो आठ के आठ, आठ अठाई चौंसठ हो जाएगा, ठीक। तो क्या हो जाएगा, आठ और माइनस आठ, छोटा ब्रैकेट बंद बड़ा ब्रैकेट बंद, तो आठ से आठ कैंसिल, ठीक। तो क्या हो गया, एक सौ तेईस, एक सौ तेईस और प्लस एक सौ तेईस प्लस बड़ा ब्रैकेट बहत्तर माइनस, ये तो जीरो हो गया, आठ में से आठ गए जीरो, तो यहाँ क्या बचा आठ, ठीक। तो क्या हो गया, एक सौ तेईस प्लस यहाँ बारह, यहाँ दो में से आठ नहीं जाएगा, एक उधार लेंगे क्या हो जाएगा बारह, बारह में से आठ गए चार, बारह में से आठ गए चार, यहाँ कितना बचा छः, चौंसठ। तो चार और तीन जोड़ेंगे क्या हो जाएगा सात, और चार और क्या चार तीन सात, छः दो आठ और एक, तो आंसर हमारा क्या आ गया एक सौ सत्तासी, ऑप्शन नंबर बी सही है। कौन सा ऑप्शन नंबर बी। हम चलते हैं अपने अगले नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह पे। दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह हमारा क्या कह रहा है, राम और श्याम की आयु का अनुपात, राम अनुपाते श्याम, राम और श्याम की आयु का अनुपात कितना है, तीन अनुपाते चार। यदि उनकी आयु का योग कितना है, एक सौ इकसठ है, तो उनकी आयु में अंतर है। हम मान रहे हैं राम की आयु कितना तीन एक्स और श्याम की आयु चार एक्स, दोनों का योग मतलब तीन एक्स प्लस चार एक्स, ए बराबर कितना? एक सौ इकसठ, तो चार तीन कितना हो जाएगा? सात एक्स बराबर एक सौ इकसठ, एक सौ इकसठ, ठीक। तो यक्स बराबर, यक्स बराबर क्या हो जाएगा? सात एक के सात, सात दूनी चौदह, सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस आ जाएगा। यक्स बराबर इक्कीस, चार और तीन का अंतर क्या आएगा? एक आएगा, तो एक बराबर मतलब कितना हमारा आंसर आ गया? एक बराबर इक्कीस, इक्कीस आ जाएगा, ठीक। चलते हैं दोस्तों हम अपने अगले नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह पे। क्वेश्चन नंबर तेरह हमारा क्या कह रहा है? एक सौ चौवालीस और दो सौ सोलह का एच सी एफ क्या होगा? तो दोस्तों इसको या तो आप ऑप्शन से लगा लीजिए, ऑप्शन मतलब या तो आप जो छोटी संख्या है एक सौ चौवालीस, इससे बड़ी क्या है? दो सौ सोलह में भाग दे दीजिए दो सौ सोलह, तो क्या हो जाएगा? एक सौ चौवालीस के एक सौ चौवालीस, ठीक। तो यहाँ छः में से चार गए दो, यहाँ कितना बचा? एक में से तो जाएगा नहीं, ग्यारह लेंगे, एक उधार लेंगे, क्या हो जाएगा? ग्यारह, ग्यारह में से ग्यारह में से चार गए सात, बहत्तर, यहाँ कितना बचा? एक में से एक गए जीरो। अब बहत्तर में बहत्तर को किसमें भाग देंगे? एक सौ चौवालीस में बहत्तर से क्या करेंगे? भाग दे देंगे, कितना हो जाएगा? बहत्तर दुना क्या हो जाएगा? बहत्तर दुना एक सौ चौवालीस, पूरा पूरा कट गया। तो इन दोनों का मासा हमको क्या मिल गया? बहत्तर। या तो आप ऑप्शन देख लेते हैं, बहत्तर दूना एक सौ चौवालीस, बहत्तर तीन एक सौ छाछठ। अब चलते हैं अपने अगले नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह पे। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या है? अगर एक संख्या का सत्तर प्रतिशत दो सौ दस है तो वह संख्या कितनी है? मान ले रहे हैं संख्या कितनी है? यक्स, ठीक, यक्स का कितना प्रतिशत? सत्तर, और इस प्रतिशत को हटाएंगे तो बटे में सौ, ए बराबर कितना दिया है? दो सौ दस। तो हमको क्या चाहिए? यक्स का मान। तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, और सात एक के सात, सात तिरिक इक्कीस, कितना आ गया? तीस। तो यक्स बराबर तीस, दस इधर कहाँ है? नीचे, दस बचा है, ऊपर जाएगा कितना हो जाएगा? गुणे दस, तो दस तीस और गुणे दस बराबर कितना आ गया? तीन सौ। तीन सौ हमारा कौन सा ऑप्शन नंबर ए, ठीक। अब हम चलते चलते हैं दोस्तों हम अपने अगले नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या है? वृत्त की त्रिज्या क्या होगी जिसकी परिधि पाँच सौ चालीस सेंटीमीटर है? <coughs> तो दोस्तों वृत्त की परिधि क्या होता है? टू पाई are, तो टू पाई आर बराबर कितना दिया है? पाँच सौ चालीस, ठीक। तो आर बराबर क्या हो जाएगा? आर बराबर पाँच सौ चालीस बटे टू पाई, ठीक। तो आ, तो आर बराबर क्या हो जाएगा? पाँच सौ चालीस बटे दो गुणे पाई मान बाईस बटे सात होता है, तो सात कहाँ से आ जाएगा? ऊपर। तो दो एक के दो, दो एक के दो, दो दूनी चार, बचा कितना? एक, एक बचा चौदह, दो सत चौदह, फिर दो एक के दो और दो एक के दो, दो तीन छः, बचा कितना एक, दो पंचे दस, एक सौ पैंतीस। एक सौ पैंतीस सत्ते कितना हो जाएगा, सात पचे पैंतीस के पाँच, सात पचे पैंतीस के पाँच हासिल तीन, सात त्रिक इक्कीस, तीन चौबीस के चार हासिल दो, सात के सात दो नौ बटे में ग्यारह। तो ग्यारह कर काट, इसको ग्यारह काटेंगे, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, बचा कितना छः, पैंसठ हो गया, ग्यारह पचे पचपन, दशमलव तो हमारा क्या आ गया पचासी दशमलव नौ जीरो। तो दोस्तों आज के क्वेश्चन यहीं पे समाप्त होते हैं, कल फिर आपसे मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।